Hello everyone, my name is doctor Lalit. I welcome you all in the testbook super coaching. तो ये जो हमारे क्विक क्लास है, इस पर हम लोग जो है फाइंड आउट करेंगे कि किसी भी अमाइनो एसिड की PK1, PK2, PKR और PKI values हमारी जो है वो क्या होती है, या हम लोग बात करें PI values जो है हमारी क्या होती है। PKI की जगह आप PI value भी लिख सकते हो, ठीक है ना। तो ये वैल्यूज क्या होती है इसको समझ लेते हैं। देखो, अगर हम लोग बात करें सिंपली स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मेरी टाइमिंग नोट कर लीजिएगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा। टाइमिंग नोट कर लीजिएगा मेरी फ्री क्लास की। मंडे टू फ्राइडे शाम को पांच बजे मैं आपको मिलता हूं और यूट्यूब पर, और सिक्स थर्टी पी एम मैं आपको मिलता हूं testbook ऐप पर। दोनों ही क्लास कंप्लीटली फ्री है, काफी डेप्थ में आपको चीजें कराई जाती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको CSIR NET exam के लिए। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि इस क्लास की PDF, class note, discussion, doubt, review article सब मैं आपको यहीं पर भेजने वाला हूं। चलिए क्विकली स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं PK1, PK2, PKR value क्या है। देखो, किसी भी अमाइनो एसिड की अगर हम लोग बात करें तो हमें क्या मिलता है स्ट्रक्चर में, NH3 plus COOH and H, ये तो सारे अमाइनो एसिड में कॉमन रहेगा और एक आर साइड चेन जो है वो वेरी करेगी। तो हमें ओवरऑल अगर हम लोग बात करें आयनाइजेबल ग्रुप के बेसिस पर, कुछ अमाइनो एसिड ऐसे होते हैं जिनमें केवल दो हमारे ग्रुप, क्योंकि अल्फा कार्बन के साथ जुड़े हैं इसको अल्फा कार्बोक्सिलिक ग्रुप बोलते हैं, और ये अल्फा कार्बन के साथ जुड़ा है इसको इसलिए अल्फा अमाइनो ग्रुप बोलते हैं। तो थर्टीन अमाइनो एसिड हमारे ऐसे हैं जिनकी आर साइड चेन में कोई भी आयनाइजेबल ग्रुप नहीं है, केवल दो ही आयनाइजेबल ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप और हमारा अमाइनो ग्रुप, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ अमाइनो एसिड हमारे ऐसे होते हैं जिनमें हमें आर साइड चेन में भी आयनाइजेबल ग्रुप जो है वो मिल जाते हैं, ठीक है ना, आयोनाइजेबल ग्रुप। अब यह आयोनाइजेबल ग्रुप जनरली हमारा दो टाइप के होंगे, या तो उसकी आर साइड चेन में COOH होगा या उसकी आर साइड चेन में NH3 plus होगा, ठीक है ना। हालांकि हम NH2 भी लिख सकते हैं लेकिन लिखना सही नहीं है, बताऊंगा इसके बारे में भी आपको। तो ये दो दो ही टाइप के हमें आयोनाइजेबल ग्रुप के बेसिस पर अमाइनो एसिड मिलते हैं, या तो वो जिनकी आर साइड चेन में कोई आयोनाइजेबल ग्रुप नहीं है, केवल दो ही ग्रुप हमारे ऐसे हैं तो प्रोटॉन को डोनेट या एक्सेप्ट कर सकते हैं, इसलिए उनको बोले आयोनाइजेबल ग्रुप। और कुछ ऐसे हैं जिनकी आर साइड चेन में हमें आयोनाइजेबल ग्रुप मिलते हैं, उसमें से कुछ ऐसे जिनमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप मिलेगा, कुछ ऐसे हैं जिनमें हमें अमाइनो ग्रुप मिलेगा। आयोनाइजेबल ग्रुप इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि they can donate और accept the proton from the solution, ठीक है ना। तो अब हम लोग बात करें PK1, PK2, PKR values क्या है। बेसिकली अगर हम लोग बात करें PK1 values की, सारे अमाइनो एसिड की PK1 value मतलब एक पीएच की वैल्यू है, सॉल्यूशन की पीएच की वैल्यू है, या अगर सेल साइटोप्लाज्म में भी है तो एक सॉल्यूशन है ना, वहां पर भी उसकी भी एक पीएच की वैल्यू है। इस केस में अगर हम लोग बात करते हैं तो सिंपली अगर हम लोग यहां ध्यान से देखें इस चीज को, समझे इस चीज को, तो ये बेसिकली PK1 value वो पीएच होती है जिस पर किसी सॉल्यूशन में प्रेजेंट 50% अमाइनो एसिड अपना प्रोटॉन ग्रुप अपना प्रोटॉन डोनेट कर देंगे and they will become COO minus. इन पर एक माइनस चार्ज हो जाएगा, न्यूट्रल से माइनस चार्ज की तरफ ही मूव करेंगे। ऐसी पीएच को हम बोलेंगे PK1 value. या सिंपल अगर आप 50% वाला कंसेप्ट नहीं भी अप्लाई करना चाहते हो तो ये वो पीएच है जिस पर हमारे जो अमाइनो एसिड है वो अपना कार्बोक्सिलिक ग्रुप का प्रोटॉन जो है डोनेट कर देंगे, अल्फा कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ना कि आर साइड चेन के कार्बोक्सिलिक ग्रुप का। और जनरली ये वैल्यू हमारी पीएच की दो से तीन के बीच होती है, ठीक है ना। दूसरा अल्फा अमाइनो ग्रुप, ये भी हम इसको अगर हम बात करें PK2 की, PK2 वो पीएच है हमारी जिस पर अल्फा अमाइनो ग्रुप अपना प्रोटॉन डोनेट कर देगा, और जनरली ये पीएच हमारी नाइन से टेन के बीच रहती है, ठीक है ना, सारे अमाइनो एसिड की विद फ्यू एक्सेप्शंस। यानी कि ये वो पीएच रहेगी जिसको हम PK2 बोल रहे हैं, जिस पर अल्फा अमाइनो ग्रुप अपना प्रोटॉन जो है वो डोनेट कर देगा। सिमिलरली जिन अमाइनो एसिड के आर साइड चेन में हमारा, तो यानी कि इन अमाइनो एसिड में केवल दो पीके वैल्यू हो गई, PK1 for alpha carboxylic group and PK2 for alpha amino group. अगर हम लोग उन अमाइनो एसिड की बात करें जिनकी आर साइड चेन में भी आयनाइजेबल ग्रुप है, तो यहां हमें तीन पीके वैल्यू मिलती है। Same PK1 for alpha carboxylic group, PK2 for alpha amino group. कभी कभी पीकेए को PK1 को पीकेए भी लिख देते हैं और PK2 को पीकेबी भी लिख देते हैं। तो ये भी आप लोगों को समझना पड़ेगा कि कभी कहीं पर इस तरह की चीजें आप लोगों को मिल जाती हैं। बाकी रही आर साइड चेन की ग्रुप की बात, तो सात अमाइनो एसिड हमारे पास में ऐसे हैं जिनके आर साइड चेन में आपको आयनाइजेबल ग्रुप मिलते हैं। या तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप मिलेगा, आर साइड चेन में कार्बोक्सिलिक ग्रुप मिलेगा एस्पार्टेट और ग्लूटामेट के, और अमाइनो ग्रुप मिलेगा हमें लाइसिन, आर्जिनिन और हिस्टिडीन के, ठीक है ना। अब एक बात तो ध्यान रखना, जब ये अपना प्रोटॉन डोनेट करेगा अल्फा अमाइनो ग्रुप नाइन से टेन के बीच, it will become NH2, यानी कि पहले प्लस चार्ज था, अब उस पर क्या हो गया, न्यूट्रल हो गया। इस तरीके से ये बिहेवियर रहता है हमारा। इसके अलावा सात दो पांच ये हो गए हमारे lysine, arginine, histidine, aspartate and glutamate. इनके कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी हमारा सेम उसी तरीके से बिहेव करेंगे जिस तरीके से हमारा अल्फा और अल्फा कार्बोक्सिलिक और अल्फा अमाइनो ग्रुप बिहेव कर रहे हैं। बस डिफरेंस ये होगा कि इनकी अपनी एक पीएच होगी जिस पर ये अपना प्रोटॉन डोनेट करेंगे, बस उसी पीएच को हम लोग क्या बोल देंगे, PKR, जिस पर किसी अमाइनो एसिड के आर साइड चेन का जो ग्रुप है वो अपना प्रोटॉन डोनेट कर रहा है। दो और होते हैं हमारे, एक है सिस्टीन और एक है हमारा टायरोसिन, ठीक है ना। तो इनकी सबकी अपनी अपनी एक पीके वैल्यू होती है। तो अगर हम सारी इस टेबल को याद करना चाहें तो PK one value for alpha carboxylic group generally दो से तीन के बीच है विद फ्यू एक्सेप्शन। ये वैल्यूज एग्जाम में दी जाती है, इसलिए ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, आप दो से तीन याद रखिएगा। यानी कि ये वो पीएच रहेगी जिस पर ये अपना कार्बोक्सिलिक ग्रुप का प्रोटॉन अमाइनो एसिड जो है डोनेट कर देगा। सिमिलरली यहां अगर हम लोग बात करें अल्फा अमाइनो ग्रुप, ये वो पीएच ही वैल्यू है जिस पर अल्फा अमाइनो ग्रुप अपना प्रोटॉन डोनेट करेगा और ये वैल्यू नाइन टू टेन के बीच रहेगी, आप देखिएगा विद फ्यू एक्सेप्शंस। बाकी बचे हमारे सात, इनके साथ हमें PKR वैल्यू मिल रही है। अब ये पीके वैल्यू हम लोगों को याद करनी पड़ेगी। जैसे टायरोसिन के लिए टेन पॉइंट सेवन है, सिस्टीन के लिए एट पॉइंट थ्री थ्री है, उसके अलावा हमारा एस्पार्टेट के लिए थ्री पॉइंट एट सिक्स है, ग्लूटामेट के लिए फोर पॉइंट टू फाइव है।
आर्जिनिन के लिए 12.48 है, हिस्टिडीन के लिए 6 है और लाइसिन के लिए 10.5 है। तो ये वो वैल्यू है जिस पर आर साइड चेन अपना प्रोटॉन डोनेट करेंगे। तो ये तो हो गया simply PK1, PK2, PKR value को समझने का। लेकिन अगर एग्जामिनर ने आपको क्वेश्चन दे दिया, सपोज एग्जामिनर ने आपको एक क्वेश्चन दिया जहां पर दो तरीके के क्वेश्चन होंगे, जहां पर या तो पीके की दो वैल्यू होंगी PK1 and PK2, तो ये वैल्यू किन के लिए है, दो वैल्यू अगर है, ये वो अमाइनो एसिड है जिनकी आर साइड चेन में कोई भी आयनाइजेबल ग्रुप हमारा हमें नहीं मिल रहा है। लेकिन कुछ केस में हमें तीन वैल्यू मिलेंगी, PK1, PK2 और PKR। ये वो सात अमाइनो एसिड हैं, कौन कौन से, lysine, arginine, histidine, aspartate, glutamate, tyrosine and cysteine. तो यहाँ तीन वैल्यू मिलेगी। अब इन दोनों के केस में एग्जामिनर हमसे क्या पूछ सकता है, एग्जामिनर हमें ये दो वैल्यू देकर पीआई पूछ लेगा। थोड़ा पीआई को जान लेते हैं, पीआई क्या होती है। पीआई भी हमारी एक पीएच की वैल्यू है। पीआई वो पीएच है जिस पर ओवरऑल चार्ज जो है किसी अमाइनो एसिड पर वो जीरो हो जाता है, इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी जीरो हो जाती है, तो हम बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। तो सपोज एग्जामिनर ने आपको एक क्वेश्चन में दिया कि भाई एक अमाइनो एसिड है सॉल्यूशन में कि पीके वन वैल्यू जो है वो है हमारी 2.5 और उसकी पीके टू वैल्यू जो है वो है आपकी 9.5। आप पीआई फाइंड आउट करिए, जहां दो वैल्यू दी है पीके वन और पीके टू की, और पीआई फाइंड आउट करना है, सिंपल है, दोनों का एवरेज निकाल दीजिए, यानी कि PK one plus PK two divided by two, यानी कि हमारा ये हो जाएगा 9.5 plus 2.5 divided by 0.5 divided by two, और ये हो जाएगा हमारा 12 बाई टू, यानी कि उसकी पी के वैल्यू आ गई 6, यानी कि 6 पीएच पर उस अमाइनो एसिड पर चार्ज जो है वो जीरो हो जाएगा। अब यहाँ के केस में थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ पर तीन वैल्यू दी होंगी हमारी पीके की, और वो वैल्यू क्या क्या होंगी, एक वैल्यू होगी हमारी पीके वन, एक वैल्यू होगी हमारी पीके टू, एक वैल्यू होगी हमारी PKR। अब इस केस में अगर हमें पीआई फाइंड आउट करना है तो हमें इन तीनों का एवरेज नहीं निकालना है, हमें कुछ चीजें फाइंड आउट करनी है। शॉर्ट फॉर्मूला बता रहा हूं आप लोगों को। वो पीके वन वैल्यू देगा, हम पीके टू और PKR वैल्यू देगा। ये तीन वैल्यूज में से ध्यान रखना, मैं क्या समझा रहा हूं आप लोगों को, समझिएगा अच्छे से। इन तीन वैल्यू में से कोई दो वैल्यू आपकी अबाउ सेवन होंगी या कोई दो वैल्यू हमारी बिलो सेवन होंगी। बस हमें यही फाइंड आउट करना है कि तीन वैल्यू जो दी है उन तीन वैल्यू में से सपोज जैसे एक केस में दिया, ऊपर वाले केस में पी के वन को दे दिया उसने 2.5, पी के टू को उसने दे दिया 9.8 और PKR को उसने दे दिया 3.65। इस तरीके से उसने, उसने जो है हमें एक वैल्यू दे दी, ठीक है ना। अब इस केस में हमें पीआई फाइंड आउट करनी है, ठीक है ना। या दूसरे केस में उसने हमें दे दिया पीके वन दे दिया उसने हमें 2.8, पीके टू उसने हमें दे दिया 9.2 और PKR उसने हमें दे दिया 12.48। अब इस केस में जो है हमें पीआई फाइंड आउट करनी है, हमारे पास तीन वैल्यू है। तो तरीका यही है कि जहां दो वैल्यू सात से कम है उन दोनों वैल्यू को जोड़िएगा आप। जैसे यहां सात से दो कम वैल्यू क्या क्या है, 2.5 प्लस सिक्स फाइव, उसको दो से डिवाइड करिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। अगर दो वैल्यू सात से ऊपर हैं, उस केस में जो सात से ऊपर वाली वैल्यू है, जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें नाइन पॉइंट टू है प्लस ट्वेल्व पॉइंट फोर एट है, इन दोनों को इन दोनों का एवरेज निकाल दीजिए, आपको आपकी पीआई मिल जाएगी, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल सा और क्विक सा कंसेप्ट था जो मैंने आपको दिया। अब इसमें एक एक्सेप्शनल केस है, वो है हमारा हिस्टिडीन का। अगर हम हिस्टिडीन की बात करते हैं तो हिस्टिडीन के केस में ये फॉर्मूला काम नहीं करेगा, वहां भी तीन वैल्यू होंगी, एक पी के वन होगी, एक पी के टू होगी और एक पी के आर होगी। यहाँ पर पी के आर वैल्यू सिक्स जाएगी हमारी, पी के टू वैल्यू मान लीजिए नाइन पॉइंट टू दे दिया और P K one value three point one दे दिया, लेट्स से फॉर एग्जांपल। अब इस केस में ये दो वैल्यू जो है हमारी, ये और ये सात से कम हो गई, तो फॉर्मूला के हिसाब से हमें इन दोनों को जोड़ के एवरेज निकालना था, लेकिन ये एक्सेप्शन है हिस्टिडीन का। यहाँ पर हम सिक्स को हमेशा लार्जर वैल्यू में जोड़ेंगे और हमारा आंसर हो जाएगा nine point two plus six divided by two will get your P I, ठीक है ना। इतना सिंपल और आसान सा कंसेप्ट है। किसी भी अमाइनो एसिड की पी के वन, पी के टू या पी के आर वैल्यू दी है तो उसकी पी आई फाइंड आउट हमें करना है, आसानी से कर सकते हैं। कंफर्म क्वेश्चन हमें मिलता है। I hope आप लोगों ने क्लास को एंजॉय किया होगा। अब हम बात करते हैं आस्क मी एनीथिंग। आप कोई भी डाउट आपका CSIR NET या सेट से रिलेटेड आप यहाँ हमसे पूछ।